दोस्तो एक नई वीडियो में आपका स्वागत है तो आज की जो वीडियो है वह बहुत ही अच्छी और धमाकेदार होने वाली है तो आजकी जो वीडियो है वह जी ओफॉन आपको कितने का मिलेगा यह जानकारी मैं आपको पूरी डीटेल के साथ देता हूं और यह नया कितने का आता है यह भी मैं आपको बता देता हूं नया और फुल डीटेल के साथ आपको मैं इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दूंगा तो गाइस अगर चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो वीडियो को लाइक कर लो तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा इस फॉन के बारे में जो इसका एक नया फोन अभी तो यह वाला है हमारा अगर ऐसा आपके पास कोई पुराना फोन पड़ा है जो कि बिदाव मतलब उसका कोई अब कुछ भी नहीं बचा है उसमें और नहीं हो रहा है चल नहीं रहा है कोई भी प्रॉब्लम हो चुकी उसमें अब वह बिल्कुल हो चुका है तो ग HP 1218 GB 2 मेमोरी काड मिलेगा 6.545 इंश की विस दिस 參एक है और तेरा मेगा फिक्सल का इसका केमरा और चा का केमरा वह 13 Megafix लका है और बैटरी की बात करते हैं तो बैटरी आपको इसमें मिलेगी 3500 mh की 3500 यानि की mh तो 3500 mh की गाइस बैटरी मिलेगी Dual Sim इसमें आपको चलेगा और इसके function कुछ और भी है जैसे की 6000 movie देख सकते हो Gio Cinema देख सकते हो My Gio application इसमें होता है Google पे होता है इसके अंदर Gio Game होते है Gio Cinema होता है 1000 movie तो आप Gio Cinema में आप 1000 movie देख सकते हो YouTube और WhatsApp Facebook YouTube यह सारी चीज़े आप इसमें चलाई सकते हो तो गैस जो अगर without exchange में आप इस mobile को लेना चाहते हो तो यह 4000 रुपे का mobile मिलेगा गाइस मतलब 4000 रुपे का mobile यार इतना बढ़िया अगर आपको function के साफसे मैंने बताया है तो आपको कैसा लगा यह जरूर मेरे को बताए कि 4000 रुपे में mobile कैसा लगा अगर आप एहले से जियो का phone चला रहे तो एक्षेंज भी हो जाता है और जियो फोन अगर 4000 रुपे यह भी तो पंद्रहसो दो जार रुपे का अभी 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 इस समय मिल रहा है तो आपको क्या करना है यह phone लेना ही नहीं है खराब हो गया तो इसके साथ एक्षेंज भी कर सकते हो और इसका आप स्मार्टफोन भी ले सकते हो तो आप स्मार्टफोन वाले बन जाओगे तो आप जैसे कि अगर एक्षेंज में लेना है तो एक्षेंज में कितने रुपे का पड़ेगा जैसे कि कोई भी अगर किछी का पुराना phone है जो चल नहीं रहा है बिल्कुल बंद पड़ा नहीं बहुत ले रहे तो कि अगर आपको exchange में लेना है मुबाइल तो करना क्या होगा किसी भी आप दुकान पर जा सकते हो उसको आप यह मुबाइल देना और जी ओ फॉन Nesht के बारे में बता दरेका, मुझे जी ओ फॉन Nesht लेना है जो कि एक्सचेंज फॉर में कितने रुपय का ये आप में दॉत उन वहारों, ऐसे टो लेना है, तो व problème. झाँ आख कि जाएगा कि कितने रुपय का यह वाला फॉन आपका जाएगा और कोई दिक्कत नियुह कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप जियो स्टोर का जो नंबर होता है आप तो उससे गूगल पे साथ करके नंबर आ जाएगा जियुह स्टोर से बिलकूल अगर वीडियो जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को लाइक कर लेना मिलेंगे